Chopra education YouTube channel पर मैं Harsahay Chopra आपका हार्दिक स्वागत करता हूं। इतने सारे ट्वीट किए गए, हर किसी ने आवाज़ उठाई exam पोस्टपोन को लेकर, लेकिन फिर भी NTA ने exam सही समय पर कंडक्ट करवाने का नोटिस दे ही दिया। मतलब कि अब तक का अपडेट यही है कि exam 13 सितंबर को ही होगी, अभी इसके पोस्टपोन के कोई चांसेस नहीं हैं। लेकिन अभी आप आवाज़ उठा सकते हैं exam सेंटर और ट्रांसपोर्ट के बारे में। गवर्नमेंट जब 13 सितंबर को exam लेने पर अड़ी हुई है तो ले लो, कोई बात नहीं, स्टूडेंट को तो exam देनी ही है, मगर गवर्नमेंट को exam सेंटर और ट्रांसपोर्ट के बारे में तो सोचना चाहिए। Exam सेंटर बढ़ाकर इन्होंने स्टूडेंट की सेफ्टी का गाना तो ज़रूर गाया है, मगर NTA ने exam सिटी तो नहीं बढ़ाए, exam सेंटर तो डिस्ट्रिक्ट लेवल पर करने चाहिए थे। इंडिया के तकरीबन डिस्ट्रिक्ट ऐसे हैं जहां पर exam सेंटर नहीं है नीट के, कुछ एक डिस्ट्रिक्ट में exam सेंटर हैं और उन्हीं डिस्ट्रिक्ट में ही NTA ने exam सेंटर इंक्रीज किए हैं। एक स्टूडेंट को दूसरे एक डिस्ट्रिक्ट से दूसरे डिस्ट्रिक्ट में इस कंडीशन में exam देने जाना पड़ेगा, लेकिन NTA हर कोई डिस्ट्रिक्ट में exam सेंटर नहीं बनवा सक रहा। क्यों नहीं बनवा सक रहा? ये कहाँ का न्याय है? इसको हर डिस्ट्रिक्ट में exam सेंटर बनाना चाहिए। आपका ये हक है, आप इसके लिए आवाज़ उठा सकते हैं। NTA को सिर्फ exam सेंटर इंक्रीज करने से ही कुछ नहीं हो सकता है, exam सिटी भी इंक्रीज करने होंगे ताकि स्टूडेंट अपने डिस्ट्रिक्ट में ही exam दे सके, ज़्यादा ट्रेवल न कर सके। दूसरी प्रॉब्लम है ट्रांसपोर्ट की, ट्रेनें चल नहीं रही हैं। अगर मान लो कोई स्टूडेंट आसाम में है अपने घर में और उसने exam सेंटर सिटी कोटा भर रखा है राजस्थान में, क्योंकि वह कोटा में ही प्रिपरेशन कर रहा था और सोच रहा था कि exam के टाइम तक ट्रांसपोर्ट तो चालू ही हो जाएगा, इस कारण उसने exam सिटी भी exam सेंटर भी चेंज नहीं किए, तो वो exam कैसे दे पाएगा? गवर्नमेंट को exam के लिए स्पेशल ट्रेनें चलानी चाहिए। तो दोस्तों ये दो मेजर प्रॉब्लम हैं, इनके लिए आपको आवाज़ उठानी होगी, नहीं तो कोई स्टूडेंट exam से वंचित हो सकता है। इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करो ताकि हर कोई इस आवाज़ को उठा सके, और हर कोई आवाज़ उठाएगा तो ये आवाज़ गवर्नमेंट तक अवश्य पहुंचेगी। अगर exam सेंटर डिस्ट्रिक्ट लेवल पर हो जाते हैं और ट्रांसपोर्ट अवेलेबल होगा तो हम आसानी से exam दे सकते हैं। बाकी आप अपने स्टडी में लगे रहो, इतना विश्वास रखो कि जो भी होगा वो अच्छा ही होगा। बेस्ट ऑफ लक, जय हिंद।